अपनी पोजीशन को ना मेंटेन करना, जैसे किसी चीज को ना बिगाड़ना बहुत इजी है, किसी को थप्पड़ मार दो, राइट, आसान है, लेकिन बात बिगड़ गई। तो किसी चीज को ना तीन चीजें होती हैं, कंस्ट्रक्शन, डिस्ट्रक्शन और मेंटेनेंस। सुने होंगे, ठीक है ना, बनाना, बिगाड़ना और पोजीशन को मेंटेन रखना। अच्छा ये बताओ, अगर कोई चीज बनानी है तो उसमें टाइम लगेगा? अगर सपोज करो कोई घर बनाना है, टाइम लगेगा। अगर घर को तोड़ना है तो बनाने से कम टाइम लगेगा ना तोड़ने में। आपने देखा होगा कुछ कुछ बिल्डिंग एकदम 3 मिनट में गिरा दी जाती है, बड़े से बड़ी बिल्डिंग देखा होगा आपने, राइट। और मेंटेन करने के लिए कोई चीज, मान लिया आप टॉपर हैं, हर क्लास में टॉप आना कितना मुश्किल काम है ना, पोजीशन को मेंटेन करना। बस आपने यही देखना है, यही सोचना है, आप जो स्टडी करते जा रहे हैं उसको आगे तक कंटिन्यू रख रहे हैं कि नहीं उसी तरह, वो ज्यादा इंपॉर्टेंट है। जैसे हमारे सीनियर हमें बताते थे, जैसे हम आईआईटी में सिलेक्शन हो गया, पहले तो हो ही नहीं रहा था। पहला स्टेप तो यही होता है कि आईआईटी का एंट्रेंस देने के लिए क्वालिफाई होना। मान लीजिए जैसे अभी तो आप 10th में हैं, लेकिन बच्चे 8th class से जा रहे हैं। हमारे टाइम में तो इतना नहीं था। जब मैंने 10th की, मेरी 10th 2008 की है, लेकिन आज की अगर सिनेरियो की बात करें हम, 8th standard से, 6th standard से बच्चे कोटा, दिल्ली कोचिंग करते हैं, तैयारी करते हैं, उसके बाद भी नहीं होता। ऐसा कुछ नहीं कि आप यहाँ तैयारी कर रहे हैं, यहाँ पढ़ रहे हैं तो आप नहीं कर सकते, कर सकते हैं। हमने भी ऐसे ही क्लास ली है बैठ के ट्यूशंस में, 12th 10th तक, 12th तक। हमें भी हमारे सर ऐसे ही बताते थे, नहीं भी बताते थे। आपको तो चलो मैं बता भी रहा हूँ या बताऊंगा कि आईआईटी क्या होती है, या इतना कुछ नहीं कर सकते हैं, इजीली क्रैक कर सकते हैं, या वहां की लाइफ क्या होती है, या हम क्या सोचते हैं वहां क्या होगा, राइट। तो हमें तो कोई बताने वाला भी नहीं था कि कोई आईआईटी का कोई टीचर आया और हमें एकदम से बता दिया। हमें तो हमारे सर ही बताते थे जो आगे से सुन लेते थे, राइट। तो देखो छोटी छोटी बातें हैं, आप भी पूछ सकते हो क्वेश्चन, ठीक है, ऐसा कुछ नहीं है कि पूछना नहीं है, पूछा करो, सर से भी पूछा करो क्लास में। जैसे आप सब्जेक्ट का कुछ पढ़ते हो तो सब्जेक्ट की चीजें ना जितना पूछोगे, जितना ज्यादा से ज्यादा पूछोगे, उससे क्या फायदा होगा। पूछने के कई फायदे होते हैं। एक तो आप क्लास में अटेंटिव रहोगे। अगर आपको ये सोचना ना क्लास में पूछना है तो आपका ध्यान बाहर नहीं जाएगा, क्योंकि आपको लगता होगा मैंने भी ली है क्लास बैठ के, राइट।
सर पढ़ा रहे हैं, हम कहीं और ही हैं, होता है सर, दिमाग कहीं और है, सर को भी पता चल जाता है कि ये कहीं और है, उसी से पूछ लेते हैं क्वेश्चन कि ये बताओ क्या चल रहा है, राइट। तो अगर आप पूछने की वो रखेंगे ना टेंडेंसी हर जगह, अभी तो बिगिनर हो, 10th में हो, 11th 12th, आगे बीएससी या बीटेक या जो भी आप करना चाहते हो, बहुत सारी कोर्सेज हैं, लेकिन 10th 11th 12th ये बेस है, ठीक है। और आज का जो ये जनरेशन है, जो एज चल रही है, इसमें ना इंफॉर्मेशन सबके पास है। ये कोई नहीं कह सकता कि मुझे पता नहीं था। सबके पास मोबाइल एंड्रॉइड्स हैं, सबको पता है कि क्या है, राइट, हमें किस तरफ जाना है। मान लिया किसी को डॉक्टरी लाइन में जाना है तो 10th या सॉरी 11th 12th में आपको क्या लेना है सब्जेक्ट, बायोलॉजी लेनी है, ठीक है। अगर आईआईटी से करना है या कुछ बीएससी करनी है या बीटेक करना है, आईआईटी में जाना है तो मैथमेटिक्स पढ़ना है, मैथ्स ब्रांच लेनी है। तो ये चीजें ऐसा कोई नहीं कह सकता हमें पता नहीं था, सबको पता होगा। अच्छा, आईआईटी का नाम तो सबने सुना है या कोई है कि सुना ही नहीं कि आईआईटी होती क्या है? आईआईटी की फुल फॉर्म क्या है बोलो, किसी को नहीं पता? हाँ बोलो बोलो बोलो, शर्माओ मत, बोलो, मजा आएगा आपको, है ना, जब बात करोगे ना अच्छा लगेगा। कोई भी एक जिसको पता हो आईआईटी की फुल फॉर्म, हिंदी में इंग्लिश में, आईआईटी मार्केट है,
Technology. Indian
मैं लिख देता हूँ, writing खराब है मेरी, ठीक है।
Indian Institute of Technology.
आई वैसे मैथ वाले की होती है खराब, IT
Indian Institute of Technology.
very good. किसी ने गूगल तो नहीं किया?
हाँ।
IIT right. पहली बार जब मैं ये आईआईटी का जब मेरा एंट्रेंस क्लियर हो गया, मैं गांव गया तो मैंने बताया मेरा आईआईटी मद्रास में सिलेक्शन हो गया, तो वो कहते हैं आईटीआई तो यहाँ भी है। मतलब बहुत लोगों को आईआईटी पता ही नहीं है। हो सकता है कि आप अपने गांव से आते हो, यहाँ कोई आता है गांव से?
सारे।
हाँ, सारे गांव से ही। तो बहुत लोगों को पता ही नहीं होता है। साउथ में अगर आप जाओगे ना, तो अगर आपने आईआईटी क्लियर कर लिया ना किसी स्टूडेंट ने, हवन होता है वहां, दावत होती है। हमारे जो साथ के थे, मैं तो मद्रास में ही था, तो वहां जो क्लासमेट थे, तो वहां पे इतना क्रेज आईआईटी का, कि आईआईटी में सिलेक्शन बस पता नहीं क्या हो गया। पूछते हैं लोग वहां आईआईटीएंस को।
क्योंकि देखो, अगर पुरानी आईआईटी, जो अच्छी आईआईटीज हैं, अगर उनकी बात की जाए तो वो केवल 7 हैं पूरे कंट्री में, 7 आईआईटीज। अगर एक आईआईटी में 1000 सीट है तो कितनी होगी? 7000 सीट सभी ब्रांचेज में, इंक्लूडिंग साइंस, बीटेक, सब मिला के 7000 सीट। मतलब 7000 बच्चे पूरे भारत से। अच्छी आईआईटीज की बात कर रहा हूँ, 7 आईआईटी जो कोर है। वैसे अभी जो टोटल आईआईटीज हैं वो 22 हो गई, 22 और 23 आईआईटी। लेकिन जो 7 आईआईटीज कोर आईआईटीज हैं, मद्रास, दिल्ली, बॉम्बे, खड़गपुर, आईआईटी roorkee जिसमें मैं अभी हूँ प्रेजेंटली, और कानपुर, गुवाहाटी, 7 आईआईटीज हैं। ठीक है, वैसे अभी 22 हो गई जो नहीं है, नहीं बन रही है, तो अभी तो सीट्स काफी हो गई। लेकिन जो पुरानी आईआईटीज हैं उनमें सिलेक्शन भी इजी नहीं है, <clears throat> अच्छी रैंक आएगी तब होएगा। ठीक है, तो देखो आईआईटी मतलब इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी। ठीक है, तो हमें भी लगता था कि जैसे हम बैठे, जैसे कि आईआईटी हमें बोल दिया गया, मेरे फादर कुछ थोड़ा बहुत उनको पता था, कहीं थोड़े उन्होंने पढ़ाई लिखाई पहले, क्योंकि पहले लोग करते भी नहीं थे इतनी, लेकिन उनको थोड़ा बहुत आइडिया था, तो हमने भी ऐसे ही सुना था आईआईटी का नाम, तो यही सोचा कि कहाँ आईआईटी में होगा सिलेक्शन। लेकिन जैसे धीरे धीरे बढ़ते गए बढ़ते गए, फिर लगा कि क्यों नहीं कर सकते, मेहनत करते हैं, क्या पता हो जाए। मेहनत की, नहीं हुआ। जब मैं 12th में था तो मैंने कोचिंग भी की कोटा में एक साल रहा, उसके बाद नहीं हुआ, रैंक नहीं आई, अच्छी रैंक नहीं आई, सिलेक्शन नहीं हुआ। फिर बीएससी की दिल्ली यूनिवर्सिटी से, तो फिर एक बार एग्जाम होता है बीएससी के बाद भी ऑप्शन है आईआईटी जैम करके, वो एंट्रेंस दिया, वो क्लियर हो गया। उसके बाद मैथमेटिक्स से मैंने एमएससी की आईआईटी मद्रास से, फिर सर के साथ जॉब भी की, प्रिंस सर के साथ। फिर उसके बाद फिर एंट्रेंस देके आईआईटी roorkee में पीएचडी के लिए हुआ। मतलब ये मैं आपको एक्सपीरियंस बता रहा हूँ, ये चीजें, ये कोई मैं आपसे फिलोसॉफिकल बातें नहीं करूंगा, जो एक्सपीरियंस है वही मैं आपके साथ शेयर करूंगा। और आप भी पूछ सकते हैं, कुछ भी आपके माइंड में आ रहा है पूछो, राइट, कुछ भी छिपाना नहीं है। आज आपके पास एक अपॉर्चुनिटी है, क्योंकि मेरा भी आना नहीं होता, मैं आया अचानक से, सर को तो पता भी नहीं था, सरप्राइज दिया सर को मैंने आके, राइट, वरना ऐसा क्राउड मुझे भी देखने को नहीं मिलेगा, और जल्दी से हम भी अवेलेबल नहीं है क्योंकि छुट्टी नहीं होती, राइट। अभी तो वैसे भी कोविड चल रहा है, छुट्टी ही नहीं है, ठीक है ना।
तो देखो, पहले तो मैं आपको टेक्निकली बता देता हूँ कि क्या प्रोसीजर है। जैसे आप 10th में हो, सबके पास मैथमेटिक्स है, राइट। अब यहां से जैसे ही आप 11th 12th में जाओगे तो या तो आप मेडिकल लाइन में जाओगे, किसी को डॉक्टर बनना होगा, राइट, और या फिर किसी को इंजीनियरिंग फील्ड में या मैथमेटिक्स में जिसका इंटरेस्ट है वो जाए। तो दो लाइन आएंगी आपके पास 10th के बाद, either you can take biology और मैथमेटिक्स। अगर आप बायोलॉजी में जाएंगे तो वो मेडिकल लाइन, एंड मैथमेटिक्स में आप आईआईटी का एंट्रेंस दोगे। अब उसकी क्या कंडीशंस हैं, सबसे पहले आपके 75% मार्क्स होने चाहिए 12th में। 70 to 75 का क्राइटेरिया है एलिजिबिलिटी। आप एंट्रेंस देने के लिए, हमारे टाइम में 60 था ये, बट आज करंट अगर देखें तो ये बोर्ड्स पे भी डिपेंड करता है कहीं कहीं, जैसे कुछ बोर्ड्स टफ हैं तो उनका परसेंटेज कुछ कम है, बट ये मान के चलो आप कि 70 to 75% आपके मार्क्स होने चाहिए 12th में, तब आप एंट्रेंस देंगे आईआईटी का, जिसको हम बोलते हैं आईआईटी जेईई। क्या बोलते हैं? IIT JEE। ये हमारे टाइम में होता था। अब हो गया आईआईटी जेईई मेंस। क्या हो गया पता होगा कईयों को, जेईई मेंस और जेईई एडवांस, ये दो टेस्ट आपको देने होंगे। जेईई मेन पहले होगा, अगर वो आप क्लियर कर लेते हैं उसके बाद आप एडवांस में बैठेंगे, मतलब दो राउंड होंगे उसके। अब देखो उसमें भी देखो, मेंस में बैठेंगे 12 लाख बच्चे, 12 लाख जो पिछले साल का डाटा है, उनमें से वो सेलेक्ट करेंगे 2.5 लाख के आसपास मेंस में, फिर वो 2.5 लाख एडवांस देंगे, उनकी रैंक आएगी तो 60-70 हजार तक बच्चे सेलेक्ट होते हैं टोटल आईआईटी एंड एनआईटीज। आईआईटी के बाद होती है एनआईटी, वो है national institute of technology. IITs है 22, एनआईटीज है 30 के आसपास, तो टोटल कितने हुए 52। 52 इंस्टीट्यूट पूरे भारत में है, जिसमें आप अगर 60,000 के अंदर अंदर रैंक लाते हैं तो आपका सिलेक्शन हो जाएगा। अब आप सोच रहे होंगे ये बात हमें अभी क्यों बताई जा रही है, अभी तो हम 10th में हैं। आपको विश्वास नहीं आएगा, मैंने अभी भी बताया था 8th standard से बच्चे गए हुए हैं कोटा दिल्ली। अब उनको अगर हमें बीट करना है तो हमें तैयारी तो करनी पड़ेगी। तो आपको बुक्स पढ़ने की आदत होनी चाहिए। कई बार क्या होता है, हम एक्सक्यूज देते हैं, हमसे कोई क्वेश्चन नहीं हुआ, ये तो हमें सर ने बताया ही नहीं, ये तो टॉपिक हमें सर ने पढ़ाया ही नहीं, कहते होंगे आप लोग। घर पे कोई क्वेश्चन पूछ लिया आपसे तो ये तो हमें बताया ही नहीं गया।
लेकिन बुक्स तो है ना हमारे पास। देखो, टीचर या गाइड जो भी होते हैं उनसे हम 1 घंटे के लिए आते हैं पढ़ने। उस 1 घंटे में हमारे पास मुश्किल से 40 मिनट का ही टाइम होता है। वो आपको कितना ज्ञान दे देंगे, बहुत कम। तो बाकी आपने पढ़ना है, बुक्स पढ़ने की आदत डालो। हमसे भी ऐसे ही बोला जाता था, हमने उन चीजों को माना तो आधा बेस वहीं क्लियर हो जाएगा। मतलब 12th के बाद अगर आप कोचिंग करने भी गए तो इतना बेस हो कि कोचिंग की बात समझ पाए। बहुत बच्चे जाते हैं और वहां पे 500-500 बच्चे बैठे हैं क्लास में, क्या नहीं भाई, 500 बच्चे क्लास में, माइक से पढ़ाई हो रही है, पता ही नहीं चल रहा क्या बोल रहे हैं सर। यहाँ तो आप सर से कुछ भी पूछ सकते हैं, है ना। उधर मन नहीं लग रहा, उधर पता नहीं क्या बोल रहा है प्रोफेसर, समझ ही नहीं आ रहा। ये केवल सिलेक्शन की बात बता रहा हूं, सिलेक्शन के बाद आईआईटी के अंदर भी पढ़ना है, राइट? उसमें भी बहुत मेहनत करनी है। ये ऐसा नहीं कि आईआईटी में सिलेक्शन हो गया बस कुछ नहीं करना, फिर मौज है। हमारे सीनियर कहते थे कि कितने लोग ये सोच रहे हैं कि आईआईटी में सिलेक्शन हो गया बस कुछ नहीं है, फिर इसके बाद बहुत कुछ है, उसके बाद और ज्यादा मेहनत करनी है, ठीक है ना। तो सबसे पहले तो आप ये चीज सीख लो, 2-3 चीजें मैं आपको बता के जाऊंगा कि आपने मेहनत करनी है, प्रेशर नहीं लेना माइंड में, पर मेहनती होना चाहिए बच्चे को। मेहनत तो कोई गलत चीज नहीं है, खूब पढ़ो। ये मत सोचो कि टाइम हो गए, टाइम से कितने लोग पढ़ते हैं कि हो गए 2 घंटे हो गए बस, उसमें 2 घंटे में 1 घंटा व्हाट्सएप, राइट। टाइम लगा के कभी मत पढ़ो। मुझे ये एक्सरसाइज फिनिश करनी है, सॉरी, मुझे ये एक्सरसाइज फिनिश करनी है तो करनी है, वो जल्दी हो जाए, वो थोड़ा टाइम ले, तो ऐसे पढ़ा करो कि ये एक्सरसाइज फिनिश करके उठना है। ऐसा नहीं कि 2 घंटे पढ़ना है, पता चला उस एक्सरसाइज में 2 ही क्वेश्चन किए, क्या फायदा। हमें ना प्रोडक्टिव स्टडी करनी है, आउटपुट निकलना चाहिए। इनपुट आउटपुट समझते हो? फंक्शन पढ़ा है मैथमेटिक्स में, फंक्शन पढ़ा होगा आपने, नहीं पढ़ा? चलो अभी आएगा सर बताएंगे फंक्शन के बारे में। फंक्शन में एक इनपुट होता है, उसका आउटपुट होता है, राइट। तो आपने प्रोडक्टिव स्टडी करनी है, ये मान के चलो 1 घंटे में एवरेज 1 घंटे का ही आए, फुल फोकस से स्टडी कर रहे हैं।
राइट। जैसे क्लास होगी, सर पढ़ाएंगे, तो आपकी यहाँ स्टडी भी प्रोडक्टिव होनी चाहिए कि हमें पूरा ध्यान लगा के सुनना है। उसका क्या फायदा है? अगर आप पूरे ध्यान लगा के सुनोगे ना तो क्लास का जो भी सर ने समझाया वो मटेरियल यहीं कवर हो जाएगा। कितने लोग ऐसे सोचते हैं कि आज चलो घर जाके पढ़ लेंगे, अभी समझ नहीं आ रहा घर जाके समझ लेंगे। नहीं, उसको यहीं क्लियर कर लो। डाउट आ रहा है, रेज your hand, sir मेरे को डाउट है, उसको यहीं क्लियर करके जाओ। उसका क्या फायदा हुआ? टाइम बच जाएगा। अच्छे अच्छे क्वेश्चन जो हम छोड़ के जाते हैं बोर्ड के एग्जाम में, ये क्वेश्चन नहीं करने तो टफ है, आएंगे भी नहीं एग्जाम, और आते भी नहीं है, लेकिन फिर भी हमें करने हैं। क्यों? क्योंकि वो आगे के लिए बेनिफिशियल होंगे। ठीक है, तो एक तो ये चीज मान के चलो कि आपको आईआईटी में जाना हो या एम्स में जाना हो, आपको मेहनत तो करनी पड़ेगी बहुत ज्यादा, बहुत ज्यादा, खूब मेहनत करो, राइट। खेलो भी, क्या दिक्कत है, 1-2 घंटा खेलना भी चाहिए। मोबाइल में कम अपना टाइम वेस्ट करो। आज की जो जनरेशन, हमारी तो फेसबुक आईडी भी ना बीएससी के एंड तक जाके बनी। आज तो I think Facebook 6th standard में बन जाती है, सबके पास मोबाइल है, Facebook ID, unnecessary time waste कर रहे हैं व्हाट्सएप पे और उस पर, राइट। तो मोबाइल से जितना बचोगे, पबजी वाले भी होंगे, कितने लोगों को पबजी के बैन होने का दुख हुआ है?
चल रही
हुआ ना?
चल रही चल रही है।
ज्यादा नहीं चल रही है पबजी, चल रही है।
हाँ।
अच्छा, तो देखो, तो कहने का मतलब ये है ओवरऑल कि अननेसेसरी आपने टाइम वेस्ट नहीं करना, स्टडी में फोकस करो, कुछ ना कुछ जरूर बनोगे लाइफ में। पढ़ाई कोई भी खराब नहीं जाएगी, ये मान के चलो। कुछ भी आप किसी भी लाइन में जा रहे हो उसी में अपना एक्सीलेंस प्राप्त कर सकते हो, ठीक है। बाकी आपके जो भी क्वेश्चन है पूछो। 12th के बाद आप जा सकते हो, बीएससी के बाद मैंने बताया आपको आईआईटी जैम के थ्रू जा सकते हो। आईआईटी में मिनिमम कंडीशन 75% है, तो कम से कम इतने मार्क्स तो आने चाहिए, राइट। उसके बाद एंट्रेंस दो, कोचिंग भी कर सकते हो, राइट। पर ये मान के चलो 10th, 11th, 12th ये बेस है। घर वाले भी कहते होंगे कि बस यहां तक पढ़ लो, उसके बाद तो सब हो जाता है, ठीक है ना। और वो सही कहते हैं, हम भी यही कहते हैं, 12th तक बेस है। कुछ भी करना चाहते हो लाइफ में, 12th base ही है, ठीक है। जितनी यहां मेहनत कर लोगे उसकी आदत भी बन जाती है। जितनी मेहनत यहां शुरुआत में करोगे फिर आदत बन जाएगी, फिर तो करते ही रहोगे मेहनत आगे तक, ठीक है ना। बाकी आपके जो भी क्वेश्चन है पूछ सकते हो आप, पूछो पूछो क्वेश्चन, बातें करते हैं, क्या दिक्कत है। ऐसा एनवायरनमेंट कहाँ मिलेगा, मुझे भी नहीं मिलेगा, आपको भी नहीं मिलेगा।
सच बता रहा हूँ, मैंने इतने बच्चे I think नहीं देखे किसी भी कोचिंग क्लास में, तो खासकर। काफी अच्छा क्राउड है।
पूछो बेटा, किसी को कोई भी डाउट है, वंश का नव्या,
पूछो यार, एज ए फ्रेंड, ये आपको ये नहीं सोचना पता नहीं कौन टीचर खड़ा है आईआईटी से, पता नहीं क्या सोचेगा। आपके जैसा ही हूं मैं भी, ठीक है। पूछो।
सभी टफ न्यूमेरिकल सर से ही सॉल्व करवाता हूँ मैं, पूछ सकते हो
ये तो मजाक कर रहे हैं सर, सर बहुत मेहनती हैं, ठीक है ना, बहुत डेडिकेटेड भी हैं, यूट्यूब पे भी पढ़ाते हैं ना, और अच्छा पढ़ाते हैं। सर का जो पढ़ाने का तरीका है बढ़िया है। पूछो जो भी मन में आ रहा है, जरूरी नहीं है कि मैथ से ही पूछना है या कुछ भी, आपको अपनी लाइफ से रिगार्डिंग कि हमें कहाँ जाना है, क्या करना है, या आपको कुछ लगता हो कि कैसे पढ़ें, कैसे क्या तरीका होना चाहिए, पूछो पूछो, मुझे भी तो पता चले यहाँ के बच्चे क्या पूछते हैं, कैसा बोलते हैं।
कुछ भी।
बोलो बोलो। अच्छा, मैथ में इंटरेस्ट कितने लोगों को है? कितने लोगों को मैथ अच्छा लगता है? किसी को नहीं? एक, दो, दो लोग बस। मैथ अच्छा नहीं लगता?
हिंदी।
लगता है? लगता है। बोलो फिर, क्या दिक्कत है?
हिंदी बढ़िया लगा।
हिंदी बढ़िया लगती है? हाँ,
कौन
रस मीमांसा किसने लिखी है?
पता नहीं।
हाँ
पता नहीं।
बोलो।
इसी लगा
प्रेमचंद की कोई भी तीन रचनाओं के नाम बताओ।
प्रेमचंद तो अपने आप आए।
हिंदी अच्छी लगती है ना? हिंदी पढ़ी है मैंने भी।
ये भी आते हैं।
बोलो,
पता नहीं।
हिंदी में डिक्टेंशन आई थी मेरी।
प्रेमचंद।
हाँ बोलो, प्रेमचंद को जानते हो?
यू
<laughs> फिर क्या पढ़ते थे?
अपने क्या पता होगा। कहानी।
नहीं पूछना? कोई क्वेश्चन नहीं आ रहा माइंड में? अरे कुछ भी पूछो, कुछ भी,
कुछ भी बेटा अपनी लाइफ से रिलेटेड कि कैसे पढ़ना है, या कुछ भी लाइफ में कोई दिक्कत है, कैसे आपको अचीव करना है अपने गोल को, कैसे पढ़ाई करें।
कुछ भी करना हो, कुछ भी आपको लग रहा है, कुछ तो पूछो। आप पूछ रहे हैं कुछ? नहीं, शर्मा रहे हो आप लोग ना। क्वेश्चन तो है, सबके अंदर आ रहे हैं क्वेश्चन, पर वेट कर रहे हैं कोई और पूछ ले पहले। आप कुछ पूछेंगे यूएस से?
पूछो पूछो।
पूछ लो।
पढ़ना कैसे चाहिए सर?
हाँ,
पढ़ना कैसे चाहिए?
पढ़ना कैसे चाहिए? हाँ देखो, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। अच्छा ये बताओ, कितने लोग बेड पे पढ़ते हैं, कमर लगा के, पीछे ऐसे करके, कितने लोग पढ़ते हैं?
जमीन पड़ा है।
कितने लोग टेबल चेयर पे बैठते हैं, प्रॉपर सिटिंग? टेबल चेयर है ही नहीं। हाँ? देखो, पढ़ने का सबसे पहले ये है कि पढ़ना जो है ना, एजुकेशन की जो लाइन है वो एक तपस्या है, ये मान के चलो। इजी तो नहीं है। लोग भले ही कहते हो पढ़ना आसान है, कहते होंगे ना, क्या लगता है पढ़ना आसान है? पढ़ना आसान नहीं है। पहले अपने आप को मोटिवेट करना पढ़ने के लिए। ठंड हो रही है, टेबल चेयर पर पढ़ना है, रजाई में पढ़ने का मन कर रहा है जबकि, राइट, पहले तो यही करना है। तो टेबल चेयर पे पढ़ा करो प्रॉपर। जैसे यहाँ पे टेबल चेयर रखी गई है आपके लिए, राइट, चेयर तो है ही है। उसके क्या फायदे हैं? नींद नहीं आएगी, बेड पे पढ़ रहे हो, पढ़ते पढ़ते सो गए, ठीक है। दूसरा, टाइम से नहीं पढ़ना, जैसा भी मैंने बताया पीछे, ये एक्सरसाइज सॉल्व करनी है, ये टॉपिक सॉल्व करना है, ये पूरा करना है, इसको करके ही सोना है, ठीक है ना। तो फिर आपका टाइम वेस्ट नहीं होगा। अगर आप टाइम अलार्म लगा के कि 2 घंटे पढ़ने हैं, उसमें पता चला आप कुछ मोबाइल भी यूज कर रहे हैं, कोई फायदा नहीं।
किसी बच्चे के पास भी
घर वालों को लग रहा है कि 2 घंटे से पढ़ रहा है या पढ़ रही है, फायदा कुछ हुआ नहीं। तो आपको टाइम लगा के नहीं पढ़ना, प्रोडक्टिव स्टडी करनी है कि इतना काम खत्म करना है। सर ने कोई काम दिया आपको, सर ने कहा ये एक्सरसाइज करके आनी है, देते होंगे सर काम, तो वो आपको एक्सरसाइज फिनिश करके ही सोना है। उसका क्या फायदा होगा, उसको आप जल्दी जल्दी करेंगे फिर, क्योंकि आपको सोना भी है, नींद भी जरूरी है ना। 7 से 8 घंटे की नींद लिया करो, कोई दिक्कत नहीं।
12 घंटे
7 से 8 घंटे की नींद कोई दिक्कत नहीं है, सोया करो,
12 घंटे
ठीक है ना। लेकिन फिर पढ़ा भी करो, ठीक है। तो टेबल चेयर पे पढ़ना है और
टाइम नहीं
एक एक्सरसाइज या जो भी आपका मटेरियल है इसको फिनिश करके सोना है, ठीक है। और कोई क्वेश्चन पूछो जल्दी जल्दी, फिर आपकी क्लास भी होनी है। बोलो बोलो, इन्होंने अच्छा क्वेश्चन पूछा, किसी के माइंड में और कोई क्वेश्चन आ रहा हो? नहीं? कितने लोगों के माइंड में ये क्वेश्चन आ रहा है कि सर कोरोना कब तक रहेगा, हमारे भी एग्जाम ऐसे तो नहीं हो जाएंगे, देने ना पड़े एग्जाम, ऐसे पास कर दिए जाए। आ रहा है किसी के माइंड में?
दिल मार तुम्हारे।
हाँ, दिल में है?
बोलो और कोई क्वेश्चन? आप सबसे छोटे लग रहे हैं इस क्लास में, आप सच में 10th में ही? Very good. नहीं है कोई क्वेश्चन? ठीक है।
एक सर इनको ये बताओ कि जैसे अभी ये 10th में है बच्चे हमारे, अब जैसे जैसे अभी 11th में जाएंगे तो और भी कई तरह की डिस्ट्रैक्शंस आ जाती हैं,
हम्म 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 हाँ, ये भी अच्छा क्वेश्चन है।
गर्लफ्रेंड, बॉयफ्रेंड, तो यहाँ से ये कैसे अपने आप को बचा सकें इस चीज से?
वैसे ये क्वेश्चन आप लोगों में से किसी को पूछना चाहिए था जो सर पूछ रहे हैं, है ना? मैंने ये
ये कॉमन सी प्रॉब्लम है सर कि जो बच्चों में आ जाती है, सो प्रॉब्लम से कैसे बचे, क्योंकि ये इनको गोल से डिस्ट्रैक्ट करेगी पक्का,
जैसा बिल्कुल, ये बिल्कुल बिल्कुल, ये मैंने कहीं और भी पूछा था कि आपका इंटरेस्ट किस चीज में है।
तो डिस्ट्रैक्शन से कैसे दूर रहेंगे?
एक क्लास में ऐसे मैंने पूछा, वो क्लास I think BTech की थी, तो मैंने पूछ लिया ऐसे कि आपका क्या करने का मन करता है, तो एक स्टूडेंट ने कहा शादी करने का मन करता है, समझ रहे हो? फिर मैंने पूछा कि आप ग्रेजुएशन क्यों करना चाहते हैं, एक बोला शादी करने के लिए। शादी करने के लिए ग्रेजुएट होना जरूरी है। ऐसे ऐसे आंसर सारे। ये सर ने जो बात की है ना, ये बात लोग ना कर नहीं पाते आजकल, पता नहीं क्यों। बाकी जो डिस्ट्रैक्शन का सबसे बड़ा जो टाइम, ये फेज होता है, वो यही होता है, 10th, 11th, 12th। इसमें पढ़ाई को छोड़ के ना हर कुछ करने का मन करता है। सच बात ये है। कितने लोग तो इसलिए आ रहे हैं पढ़ने क्योंकि घर पे परेशान, घर पे कुछ ना कुछ मम्मी पापा कुछ ना कुछ कहे जा रहे हैं, चलो ट्यूशन चलते हैं, ट्यूशन में कम से कम बैठे रहेंगे, सर जब तक इधर लिख रहे हैं तब तक उधर बातें चलती रहेंगी, सर इधर देखेंगे तो इधर देख लेंगे, राइट?
हम तो पढ़ने आ गए।
तो डिस्ट्रैक्शन का जो you know कि हमारे एक तो ना सबसे अच्छी बात आपको क्या करनी है, सबसे अगर आपको डिस्ट्रैक्ट नहीं होना, आपकी जो सराउंडिंग है, नेबरहुड है, संगति जिसको बोलते हैं, वो सही रखनी है, ठीक है ना। अपने जो फ्रेंड्स हैं उस फ्रेंड सर्कल में आपको अपने फ्रेंड्स, अच्छे फ्रेंड्स बनाने हैं। को अच्छे फ्रेंड्स की क्या डेफिनेशन है? जो आपको पढ़ने के लिए मोटिवेट करें। कुछ फ्रेंड्स क्या बोलेंगे आपको, चलो आओ यार मस्ती करते हैं, अरे छोड़ो क्लास बंक करते हैं, अरे छोड़ो क्या कोचिंग जाना, आज शहजादपुर के राउंड लगाते हैं बाइक से,
बंक मारो। एडी
चलो आज वहां चलते हैं हाईवे पे। तो अच्छे फ्रेंड की डेफिनेशन क्या होगी? अच्छा फ्रेंड आपको हमेशा मोटिवेट करेगा अच्छी चीजों के लिए, गलत चीजों के लिए नहीं, है ना।
पढ़ता एडी।
जब हमारी क्लास होती थी, आप तो यहाँ गर्ल्स बॉयज साथ में पढ़ रहे हैं, हमारे यहाँ था कि गर्ल्स और बॉयज के बैच अलग होते थे,
ठीक है।
राइट। हालांकि ये चीज कोई ये नहीं है कि ये कोई अच्छी चीज है, राइट। डिस्ट्रैक्शन की जो ये जो फेज है ना, ये जो उम्र है, इसमें डिस्ट्रैक्शन बहुत होता है। इसमें माइंड गलत चीजों की तरफ, किसी ने कहा कि मेरी तो गर्लफ्रेंड है तो वो कहेगा मेरी भी होनी चाहिए, उसको बैड फील हो रहा है, right. Having a girlfriend is a good thing, वो ये सोचते हैं कि यार इसकी गर्लफ्रेंड है मेरी भी। कितने तो इसी चक्कर में गर्लफ्रेंड बनाने के लिए लग जाते हैं कि इसकी है मेरी भी होनी चाहिए, ठीक है ना। और काम क्या है हमारा? पढ़ना। काम तो हमारा पढ़ना है ना, और हम दिमाग किस चीज में जा रहा है? दूसरी तरफ। अभी तो आप बहुत ही छोटे हो, खैर अभी जैसे जैसे आप कॉलेज में जाओगे, अभी तो फिर भी घर वाले ध्यान रखते हैं, टीचर ध्यान रखते हैं कि रास्ते में नहीं मिल जाए, कहीं मार्केट में ना मिल जाए, टॉप देंगे सर, राइट। जब आप ग्रेजुएशन में जाओगे वहां तो कोई नहीं देखेगा, आप कैंपस लाइफ जियोगे ना, कोई घर पे कहने वाला है वहां तो आप बिल्कुल आजाद हो जाओगे। वहां तो ज्यादा परीक्षा होगी आपकी, यहाँ तक तो 12th तक तो घर वाले समझा लेते हैं। दिल्ली, मैं अपना ही बता देता हूँ, मैं दिल्ली यूनिवर्सिटी में पढ़ा हूँ।
खाने का
तो दिल्ली यूनिवर्सिटी में, दिल्ली आप जानती हैं एनवायरनमेंट कैसा दिल्ली का, ठीक है ना। दिल्ली में अपने आप को फोकस रखना, आप समझ रहे हो, दिल्ली रह के आईआईटी तक जाना, फ्रेंड्स का वहां अलग ही, ये ना, अलग ही टाइप के जोन में रहते हैं लोग वहां। चलो मूवी, चलो सिगरेट, चलो शराब, है ना। वहां पे स्टडी करके आगे बढ़ना उस एनवायरनमेंट में कितना मुश्किल होता है। तो देखो, पढ़ाई के साथ साथ जो सर ने जो बात की है ना, ये बहुत अच्छी बात की है। पढ़ाई तो ठीक है, कर ही लोगे, अगर भटके नहीं ना। जैसे हमारे साथ यही रहा कि एक चीज आती है प्रायोरिटी, कि प्रायोरिटी मतलब प्राथमिकता, आप किसको प्राथमिकता दे रहे हो, आपके जीवन का लक्ष्य क्या है। अगर आप थोड़े बहुत डिस्टर्बेंस होता भी है, लेकिन आपकी प्रायोरिटी अलग है कि मेरे को आईआईटी में ही जाना है, तो आप जाके रहोगे, क्योंकि वो आपकी प्रायोरिटी है। प्रायोरिटी आपकी गर्लफ्रेंड या बॉयफ्रेंड बनाना नहीं। अगर वो प्रायोरिटी है तो वो उसमें भी सक्सेस हो जाओगे, ऐसी बात नहीं है। बनते हैं लोग, बनाते हैं, घूमते हैं, टाइम वेस्ट करते हैं। तो आपकी प्रायोरिटीज क्या है, वो डिपेंड करता है कि आप, हमारे दिमाग में यही घूमता रहता था कि हमें आईआईटी में पहुंचना है, कैसे भी करके वहां पहुंचना है। तो जब कैसे भी करके वहां पहुंचना है तो मेहनत करेंगे, प्रॉब्लम लगाएंगे, सर बताएंगे कि ये तो करना पड़ेगा, तो मेहनत करनी पड़ेगी, ठीक है ना। तो वहां पहुंच गए। अब जो हमारी लाइफ या जो हमारी पोजीशन है उसमें भटकाव बहुत कम है, है तो अभी भी, लेकिन बहुत कम है। अब यही रहता है माइंड में कि कैसे आगे बढ़े, आगे बढ़े, आगे बढ़े। लेकिन ये जो आपकी लाइफ है यहां बहुत डिस्ट्रैक्शन है, ये मान के चलो आप, क्योंकि यहां केवल पढ़ाई के अलावा ना हर कुछ करने का मन करेगा। पढ़ाई तो आपको बोझ लगती होगी, तो अभी आपको संभाल के चलना अपने को, अपने अच्छे फ्रेंड बनाने हैं जो आपको पढ़ाई के लिए मोटिवेट करें, ठीक है ना। जो टीचर्स बोल रहे हैं उनको मानो, या जो मैं एक्सपीरियंस बता रहा हूँ उसको मान लो कि हाँ ये सर के एक्सपीरियंस है, इन्होंने 10-12 साल बाहर दिए हैं तो पता ही होगा कुछ ना कुछ, राइट। या जो सर भी बताते होंगे। तो आपको अपने आप को बचाना भी है, पढ़ना भी है, और गलत चीजों से भी आपको अपने आप को बचाना। अगर आप अपने आप को गलत चीजों से बचाते रहे, मैंने ऐसे ऐसे लोग देखे हैं, मैं आपको बताता हूँ। मेरा ही एक फ्रेंड है, उसने 10th top किया, डिस्ट्रिक्ट टॉप किया, केवल स्कूल नहीं, पूरा जो जिला था डिस्ट्रिक्ट वो टॉप किया उसने। 81% है यूपी बोर्ड में, यूपी से हूं मैं, तो यूपी बोर्ड में उसके 81% मार्क्स थे। लेकिन 11th 12th में उसको वो गलत चीजों में पड़ गया, सिगरेट पीने लग गया, शराब पीने लग गया, और लड़कियों से बातें करने लग गया, उनको भी परेशान कर रहा है, राइट। कई बार लड़कियां इंटरेस्ट नहीं होती, फिर भी लड़के जबरदस्ती उनके पीछे लग रहे हैं, राइट। कितनी गंदी चीज है वो। तो क्या हुआ, करियर स्पॉइल। लेकिन जिसने 10th top किया वो कम से कम फिर भी, चूंकि नॉलेज तो उसको है, बिगड़ने के बावजूद भी वो ठीक ठाक परसेंटेज से पास हो गया 12th में, लेकिन वो आदत तो बिगड़ गई ना, समझ रहे हो आप, वो जो उसकी आदतें बन गई, क्योंकि आदत अगर आप सोए जा रहे हैं ना, दिन में सोए जा रहे हैं, सोए जा रहे हैं, सोए जा रहे हैं, 20 दिन आप दिन में सोते हैं 2-3 घंटे, ठीक है, तो 21वें दिन अगर आपको ये कहे ना कोई जागना है, तो उस पीरियड में आपको नींद आएगी। Why? Because you are habitual, आपको हैबिट हो गई। तो अगर किसी को सिगरेट पीने की आदत हो गई है तो वो एकदम से नहीं छूटने वाली, एकदम से छूटने वाली नहीं, छूटेगी नहीं, क्योंकि आदत हो गई। तो उसको भी आदत हो गई थी। फिर वो बीटेक में भी, अब बीटेक में घर से बाहर चला गया, माँ बाप परेशान है, लेकिन उसकी गंदी आदतों की वजह से वो स्पॉइल होता चला गया। आज वो कुछ नहीं करा घर पे। एक 10th का टॉपर स्टूडेंट डिस्ट्रिक्ट का, जिसको प्राइज दिए गए थे, जिसका एग्जाम्पल दे रहे थे क्लास में लाके, और हमने कभी कोई टॉप नहीं किया, क्लास में एक एवरेज स्टूडेंट थे, राइट। लेकिन बस ये था कि प्रायोरिटीज थी कि हमें यहां ये चीज करनी, हमें पता था कि हमें ये चीज नहीं करनी क्योंकि ये हमारे करियर को अचीव नहीं करने देगी, ये हमें पीछे लेके चली जाएगी। बस इतना अंतर था, ऐसा कुछ नहीं कि बहुत ज्यादा ब्रिलियंट थे, नहीं। तो मैंने आपको ये एक ऐसा एग्जाम्पल दे दिया जो टॉपर 10th का, डिस्ट्रिक्ट का टॉपर, राइट, और उसकी लाइफ स्पॉइल हो गई, घर पे है आज भी मेरे कांटेक्ट में है, मैं बात करता हूँ, समझाता हूँ, लेकिन वो वही शराब का नशा ज्यादा करना, डेली पीना, सिगरेट पीना, राइट, करियर की तरफ कोई ध्यान नहीं देना। तो अपने आप को आपको बचा के भी चलना है, अच्छे फ्रेंड बनाने, बुरी आदतों से बचना है। और मेहनत आप अगर करते जाओगे ना, 2-3 घंटे का रेगुलर वर्क भी अगर आप करोगे बहुत होता है, बट रेगुलर। मैं आपसे ये नहीं कह रहा 8 घंटे पढ़ो, मैं आपसे कह रहा हूं आप 2-3 घंटे पढ़ो, रेगुलर पढ़ो। रेगुलर समझते हो, डेली, और विद फोकस पढ़ो, गारंटी से अच्छे मार्क्स भी आएंगे और नॉलेज भी होगी। 3 घंटे कोई ज्यादा नहीं है, 3 घंटे बहुत हैं। अगर एक सब्जेक्ट को आधा घंटा भी दिया, मैथ को चलो एक दे दो, मैथ में चूंकि कैलकुलेशन रहती है, बाकी जो 4 सब्जेक्ट आपके बचे होंगे उनको डिवाइड कर लो, रेगुलर दोगे और विद फोकस दोगे, 3 घंटे बहुत होते हैं, समझ रहे हो? और जो बुरी आदतें हैं उनसे बच के रहो, यही सक्सेसफुल होने का मंत्र है। और कुछ पूछो? ये सर ने बहुत अच्छी बात कही है, क्योंकि देखो ये भी चीज इंपॉर्टेंट है कि हम अपने आप को बचाए कैसे, क्योंकि बुराइयां भी साथ साथ घूमेंगी और हमारा इंटरेस्ट भी करेगा उधर जाने का, ये भी है, मन भी करेगा, लेकिन हमें अपने आप को कंट्रोल करना है, मन पे कंट्रोल करना है, माइंड पे कंट्रोल करना है। माइंड कहेगा नहीं नहीं पढ़ना, एक मन करेगा नहीं पढ़े, एक करेगा पढ़े, तो पढ़ाई का मानना है आपने, ठीक है ना। और कोई क्वेश्चन माइंड में आ रहा हो पूछ लो।
रात को पढ़ना चाहिए या सुबह को?
देखो रात को पढ़ना चाहिए सुबह को। अब इसमें ना मैं देखो आपको ये तो नहीं कह सकता कि एग्जैक्ट कब, क्योंकि देखो पढ़ना तो आप जिस भी समय पढ़ोगे ज्ञान आएगा। ऐसा तो नहीं है ना कि 12 बजे के बाद खत्म हो गया कि अब 12 बजे के बाद कुछ भी पढ़ेंगे तो माइंड में जाएगा नहीं, ऐसा तो कुछ नहीं है। पर हाँ इतना जरूर मैं कह सकता हूँ कि जो प्रोडक्टिव स्टडी होती है वो मॉर्निंग में ज्यादा अच्छी रहती है, क्योंकि मॉर्निंग में क्या होता है, आप फ्रेश होते हो, माइंड फ्रेश होता है। तो अगर आप मॉर्निंग में पढ़ते हो तो ज्यादा कम समय में ज्यादा अच्छा सीख सकते हो। ये आपने ऑब्जर्व भी किया होगा। तो मॉर्निंग टाइम अच्छा रहता है, लेकिन ऐसा कुछ नहीं है, वही फिर डिटर्मिनेशन की बात आ जाती है। जिसको जब सीखना है वो जब कभी भी सीख सकता है। रात में भी पढ़ सकते हो और दिन में पढ़ सकते हो, पर यह जरूर है कि मॉर्निंग का जो टाइम होता है वो प्रोडक्टिव होता है, उसमें ज्यादा सीख सकते हो, ठीक है ना। आपको लगा भी होगा, ऑब्जर्व किया होगा आपने, कई बार आप सुबह सुबह पढ़ते हो, सुबह पढ़ता है कोई? पढ़ते हो तो सुबह में कम समय में ज्यादा पढ़ सकते हो। अब एक चीज और है, आप मान लीजिए सुबह से शाम तक कुछ ना कुछ, या तो स्कूल जा रहे हो या क्लास ले रहे हो, थक भी जाते हो। अब थकने के बाद खाना खा के अगर आप पढ़ोगे नींद ही आती है, ठीक है ना। तो इतनी प्रोडक्टिव स्टडी नहीं हो पाती, ठीक है ना। तो मॉर्निंग में आप पढ़ सकते हो। और कोई क्वेश्चन पूछो, पूछो। बढ़िया, अच्छे अच्छे क्वेश्चन पूछ रहे हो, और पूछो, करो, बातें करो, बातें करा करो, पूछो पूछो कुछ भी पूछो।
ये
आईआईटी में मजा भी बहुत आता है। जब आप सेलेक्ट हो जाओगे आईआईटीज में तो आपको बहुत अपॉर्चुनिटीज मिलेंगी बाकी चीजों की सीखने के लिए, राइट। आपको इतनी अपॉर्चुनिटीज मिलेंगी, आप गेम में जा सकते हो, सारे गेम्स अवेलेबल हैं, सब कुछ।
खेलने पबजी।
हाँ, पबजी भी <laughs> आप देखो, खेलने का तो आपको पबजी के लिए भी कोई मना नहीं करेगा, राइट।
कर
बट पबजी एक प्रोडक्टिव नहीं है, पबजी से आपको क्या मिलेगा? अगर आप बैडमिंटन खेलोगे तो बैडमिंटन में स्पोर्ट्स में आपका नाम आएगा, आप क्रिकेट खेलोगे आपका नाम आएगा आगे जाके। पबजी में क्या नाम आएगा?
जान तो मैं
होएगा? पबजी में आपको कुछ मिलेगा? फिजिकली अगर आप गेम्स खेलते हो तो वो आपकी हेल्थ के लिए भी सही है। अब पबजी में तो आप अपनी आंखें भी खराब कर रहे हो, ठीक है ना, समझ रहे हो ना। तो फिजिकल जो गेम्स होते हैं वो ज्यादा अच्छे रहेंगे खेलना। तो गेम्स की भी अपॉर्चुनिटीज आईआईटीज में है, बहुत लोग सेलेक्ट होके आईआईटीज में गेम्स भी खेलते हैं, पढ़ते भी हैं और अपना गेम्स में भी करियर बना लेते हैं। सारे गेम्स अवेलेबल हैं, एंजॉयमेंट भी बहुत है आईआईटी के अंदर, ऐसा कुछ नहीं है। अगर आप सेलेक्ट हो गए तो सारी government policies, government कितना फंडिंग करती है, आप एक बार सेलेक्ट हो गए तो देखो नाम होएगा, घर आओगे टी शर्ट पहन के आओगे आईआईटी, तो आसपास वाले भी देखेंगे आईआईटी आ रहा है,
कोई नहीं।
कोई नहीं देखेगा। हाँ, देखेंगे ना, वरना क्या करोगे बताओ? अगर कोई कहे कि पढ़ना नहीं तो फिर क्या करेंगे? अगर पढ़ाई ना हो तो फिर क्या करें,
दिल्ली में।
क्या करें फिर बताओ? अगर पढ़ाई नहीं करेंगे, है ना, इतना एक चीज और मान के चलो, कुछ भी करोगे ना लाइफ में, ऐसा नहीं कि पढ़ाई में मन नहीं है तो कुछ और कर लेते हैं, करना वहां भी पड़ेगा। अगर किसी को क्रिकेटर बनना है तो सोच रहे हो कि टीम 11 में आना कितना मुश्किल है। आईआईटी में तो 50-60 हजार सीट है, आईआईटी एनआईटी मिला के। टीम इंडिया में सिलेक्शन के लिए तो 11 प्लेयर, तो मेहनत तो वो भी बहुत करते हैं, यहाँ से दुगनी तिगनी ज्यादा करते हैं। तो मेहनत हर जगह है, एक चीज ये समझना। कई बार हम देखते हैं ना क्रिकेट मैच चल रहा है, हम सोचते हैं यार ये ज्यादा अच्छा है, ये बनते हैं, लेकिन मेहनत वहां भी है, मेहनत हर जगह है, ठीक है। तो ये आप ये सोचना कि कोई शॉर्टकट नहीं है लाइफ में सक्सेस होने का। सक्सेसफुल होने के लिए मेहनत, हार्डवर्क और अपने आप को बुरी आदतों से बचाना के बाद ही बन सकते हैं, ठीक है। और कुछ पूछना है तो बताओ।
सर आईआईटी में मेन सब्जेक्ट कौन कौन से होते हैं?
आईआईटी एंट्रेंस के लिए यही फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ। अगर आपको आईआईटी में सिलेक्शन लेना है तो आपको मैथमेटिक्स, फिजिक्स और केमिस्ट्री तीनों सब्जेक्ट का टेस्ट होगा आपका एंट्रेंस, और कोई नहीं होगा टेस्ट सब्जेक्ट, तीन ही सब्जेक्ट होंगे। इन्हीं तीन सब्जेक्ट में आपको अच्छी स्टडी करनी है, मतलब क्वेश्चन, अच्छे क्वेश्चन आएंगे। मैथमेटिक्स में क्या पढ़ रहे हो अभी आप लोग, कोई बताएगा क्या पढ़ रहे हो, टॉपिक क्या चल रहा है, क्या टॉपिक चल रहा है?
Trigonometry, trigonometry,
हाँ, trigonometry चल रही है। उसके पहले क्या पढ़ा था? ट्रिग्नोमेट्री से शुरू किया या कुछ और पढ़ा पहले?
real number, real number,
Real number. अच्छा ये बताओ, ये कैसा नंबर है?
real number,
हाँ, और ये, हाँ बोलो। अच्छा ये कैसा नंबर है?
P by Q.
P by Q form का। पी बाई क्यू फॉर्म के नंबर कैसे होते हैं? Rational, very good.
ये नंबर क्या है?
5.
ये इसके बराबर होता है, सही बात है। ये कैसा नंबर है?
Irrational.
हाँ, ये भी रैशनल, Irrational, और ये तो रैशनल इरेशनल बराबर होते हैं।
Irrational. Rational.
हाँ बताओ बताओ बताओ। नहीं होते बराबर तो, क्योंकि सर ने तो ये बोला है कि जो नंबर रैशनल नहीं होगा वही रैशनल होगा। बोला होगा कि जो नंबर रैशनल नहीं है, जो नंबर P/Q form के नहीं है, वो क्या है? इरेशनल। लेकिन यहां तो हम बराबर लिख रहे हैं, तो ऐसा क्यों? बोलो। कई बार हम पाई की वैल्यू 22/7 लिखते हैं ना, और हम ये भी कह रहे हैं कि ये रेशनल है, ये रेशनल है, और वो बराबर नहीं होते, तो फिर ऐसा क्यों है? बोलो। ये तो फिर गलत हो गया ना मैथमेटिक्स। आप कह रहे हैं जो नंबर रैशनल होगा वो इरेशनल नहीं होगा, लेकिन यहां तो हम बराबर लिख रहे हैं, तो इसका मतलब मैंने गलत लिखा है। गलत लिखा, सही लिखा है? सही लिखा है। हाँ, ये सही है गलत है?
सही है।
सही है, लेकिन डेफिनेशन तो फिर गलत बता रही है, तो इसका मतलब डेफिनेशन गलत है। क्या गलत है फिर, या हम गलत हैं? हाँ बोलो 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 बोलो। देखो अभी आप छोटे बच्चे हो, ठीक है, कोई बात नहीं, ये आप बराबर लिख के चल सकते हो। ये ना, ये वाला साइन होता है, ये साइन देखा आपने, लगभग, ये लगभग बराबर है, ठीक है ना। जैसे अगर मैं कहूं 1.023 और मैं कहूं 1.0231, तो ये बराबर तो नहीं है क्योंकि यहां जीरो है और यहां, लेकिन लगभग तो बराबर है ना। तो ऐसे ही ये लगभग बराबर है। अभी हम बच्चे हैं, इसलिए हमारा काम चलने के लिए हम इसको बराबर लेके चलते हैं। बाकी रेशनल इरेशनल दोनों अलग अलग चीजें हैं, ये आप मान के चलना, या आगे आपको फायदा देंगे। जब एंट्रेंस में बैठोगे ना IIT JEE के, तो उसमें पूछा जाएगा क्या ये बराबर हैं, तो आप तो चूंकि पढ़ रखा है तो टिक करके चलोगे बराबर है, लेकिन क्वेश्चन गलत। भाई यही अंतर है बोर्ड के एग्जाम में और IIT के एग्जाम में।
बोर्ड के एग्जाम में और आईआईटी के एग्जाम में क्या अंतर है? यहां तो हम इसको बराबर मान के अगर चलें तो बोर्ड वाले करेक्ट कर देंगे कि चलो ठीक है बच्चे हैं ये, इनका जो लेवल है बराबर करके चले। लेकिन जब जेई का एग्जाम दोगे ना तो ये गलत कर देंगे वो, क्योंकि वो एक्सपेक्ट करते हैं कि आपको इनका मतलब पता होना चाहिए। तो रेशनल इरेशनल कभी बराबर, क्योंकि डेफिनेशन है rational numbers are those which are of the form p by q, irrational numbers are those which are not of the form p by q. Simple. ठीक है, और कुछ पूछो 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 यार, क्लास में ना खूब क्वेश्चन पूछा करो, फायदा होगा आपको। मैं इतने क्वेश्चन पूछता था, मेरे सर भी परेशान हो गए, राइट, कि तू काम तो कम करता है, क्वेश्चन ज्यादा पूछता है। तो पूछने की आदत बनाओ, कोई बात नहीं। टीचर देखो अगर गुस्सा भी होते हैं ना, लेकिन बताएंगे जरूर, राइट। अगर कुछ भी आप पूछोगे तो वो बताएंगे जरूर। हो सकता है कि कई बार थोड़ा गुस्सा हो जाए कि आपको नहीं पूछना चाहिए था, ये तो आसान है, लेकिन आसान तब कुछ नहीं होता। आपको डाउट आ रहा है, आप पूछो, ठीक है, पूछा करो, क्वेश्चन पूछने चाहिए, ठीक है ना। और पूछो, नहीं पूछना क्या फिनिश? बोलो, नहीं पूछना? चलो, बहुत अच्छा लगा आप लोगों से बात करके, ठीक है। मेहनत करना, कोई भी दिक्कत है राइट सर से पूछना, आगे भी लाइफ में आपको कुछ भी करना है, कोई डायरेक्शन चाहिए, हम तैयार हैं, ठीक है ना। ठीक है, अब पढ़ लो आप, तो सर काम कराएंगे। या किसी के माइंड में और कोई क्वेश्चन आ रहा हो ठीक है, पढ़ा दो सर आप अपना।